जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे shri ias चैनल पर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां आप यूपीएससी और स्टेट पीएससी जैसे एग्जाम्स की तैयारी बहुत ही बेहतर तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों, इसी सीरीज़ में हमने इकोनॉमिक्स की एक सीरीज़ शुरू की है और उसमें हमने मुद्रा एंड बैंकिंग चैप्टर को शुरू भी कर दिया है और मुद्रा के चैप्टर पे हमने पूरा क्लास कंप्लीट कर दिया था और कल की क्लास में हमने बैंकिंग चैप्टर की भी शुरुआत की थी, जिसमें हमने बैंकिंग प्रणाली को पढ़ा था कि किस तरीके से एक अनुसूचित बैंक और एक अनुसूचित बैंक होते हैं जो RBI Act 1934 के सेकंड अनुसूची में अगर वर्णित हैं तो उनको हम अनुसूचित बैंक कहेंगे और जो नहीं है उनको हम गैर अनुसूचित बैंक कहते हैं। उसी के साथ साथ हमने कुछ विकास बैंक, निजी बैंक, राष्ट्रीयकृत बैंकों की बात की, जिसमें हमने चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान जब इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के द्वारा 1969 में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया और 1980 में 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, तो चौथी पंचवर्षीय योजना की जो 69 में जो महत्वपूर्ण भूमिका रही उस पर चर्चा की। गरीबी हटाओ नारा, समाजवादी विचारधारा, इन सब पे डिटेल से बात की थी। और उसी के साथ हमने टाइप ऑफ बैंकिंग पे बात की थी कि core banking क्या होती है, जिसके माध्यम से आप कहीं भी कभी भी आप अपनी सुविधाओं को चेंज करा सकते हैं, बैंकिंग सिस्टम में अपडेट करा सकते हैं बिना होम ब्रांच गए हुए। वहीं हमने लीड बैंकिंग बात की थी कि लीड बैंकिंग के पास उस ज़िले से संबंधित पूरे आंकड़ों की डिटेल्स होगी, जिसके बारे में आरबीआई जो है कि डिटेल को शेयर करेगा, अर्थात लीड बैंकिंग से सारी जानकारियों को मांगेगा। वहीं हमने यूनिवर्सल बैंकिंग देखी, शैडो बैंकिंग देखी थी, इन सारे पे हमने बात की थी। हम उसी चैप्टर में आगे बढ़ते हुए सबसे पहले हम बात करते हैं सार्वजनिक बैंक के रूप में RRB बैंक की। ध्यान दीजिएगा, आप ये बिल्कुल मत कहिएगा कि वाणिज्यिक बैंक सर ने नहीं पढ़ाया या sahkari bank नहीं पढ़ाया। मैं सभी बैंकों को पढ़ाऊंगा और मैंने पूरी तैयारी कर रखी है, पूरा पीडीएफ मैंने खुद कंटेंट क्रिएट किया है, तो आप इसकी चिंता बिल्कुल ना करिए। लेकिन मेरे साथ अगर आप चलेंगे स्टेप बाय स्टेप तो यकीन मानिए आप पुराने पेपर को उठा के देख लीजिएगा, आपके क्वेश्चन बिल्कुल भी गलत नहीं होंगे। मैं वादा करता हूँ 95% आपके क्वेश्चन सही हो जाएंगे। तो बस आप धैर्य रखिएगा, सारे टॉपिक्स पढ़ाए जाएंगे। जो भी आपकी क्वेरीज हो, जो भी प्रश्न हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जो है कि कमेंट कीजिएगा, मैं उस पर ज़रूर आपको रिप्लाई करूंगा। अगर कोई प्रक्रिया होगी या आपकी डिमांड होगी सर ये टॉपिक पढ़ा दीजिए, तो टॉपिक देखिए कोई नहीं छूटेगा। इकोनॉमिक्स में कोई भी टॉपिक नहीं छूटेगा, मैं वादा करता हूँ। लेकिन हाँ, यह ज़रूर कहूँगा कि हो सकता है आप उस टॉपिक को अभी पढ़ना चाहें और मुझे लगता है कि उस टॉपिक से पहले कुछ बेसिक टॉपिक्स की आपको समझ हो जानी चाहिए, उसके बाद ही उस टॉपिक को पढ़ने में मज़ा आएगा। तो वो चरणबद्ध या जो क्रमिकता है, जो सीक्वेंस है, वो मेरे हिसाब से चलने दीजिए आप लोग।
तो मैं उसी चरण में आगे बढ़ते हुए आज RRB लेके आया हूँ, Regional Rural Bank, जिसकी चर्चा हमने कल छोटी सी की थी, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। अब प्लीज़ दोस्तों, इस वीडियो की जो पीडीएफ होगी, लेक्चर की जो पीडीएफ होगी, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे पीडीएफ लिंक दे दिया गया है और आप इस पीडीएफ को टेलीग्राम चैनल पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे चैनल को, वहाँ भी आपको मिल जाएंगी पीडीएफ्स। और साथ ही साथ आप हमें इंस्टाग्राम और फॉलो पे भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए, लेकिन एक लाइक और एक सब्सक्राइबर भी अगर बढ़ता है तो हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम आपके लिए लगातार क्लासेस बनाते रहें और अच्छी अच्छी क्लासेस लेके आएँ, आपके सारे डाउट्स क्लियर किए जाएँ। और प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी चैनल से जुड़ सकें और वो भी पढ़ाई कर सकें और उनकी भी जो भी इच्छा है, जो भी सफलता प्राप्त करनी है, उसमें भी ये निर्णायक भूमिका निभा सके इस चैनल के माध्यम से। अब प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए अब हम आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं RRB. आइए दोस्तों हम बात करते हैं RRB की, Regional Rural Bank, अर्थात अगर हम इसकी हिंदी अर्थ लिखें तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। इस शब्द को अगर आप देखें तो ये ग्रामीण पे ज़्यादा फोकस कर रहा है, अर्थात आपको पता है शहरों में तो बहुत सारे बैंकों की शाखाएं मिल जाती हैं, शहरों में लोग अपने खाते खुलवा लेते हैं, लेकिन कभी-कभी होता क्या है कि गांव में आपको शाखाएं देखने को ही नहीं मिलेंगी, बैंक ही नहीं देखने को मिलेंगी। तो वहाँ के लोग कैसे अपनी सुविधाओं का लाभ उठा सकें, सरकारी योजनाओं का लाभ उठा सकें, इनके लिए एक RRB कॉन्सेप्ट लाया गया, Regional Rural Bank, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, जिसका मुख्य फोकस ग्रामीण क्षेत्रों में सुविधाओं को उपलब्ध कराना, वित्तीय सुविधाएं देना, इस पे इनका मुख्य फोकस होता है। आइए ज़रा हम इसके बारे में कुछ बेसिक बातों को जान लें, जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो फैक्ट तो हैं लेकिन इम्पॉर्टेंट फैक्ट हैं। मैं फिर कह रहा हूं, हम सभी फैक्ट नहीं बल्कि इम्पॉर्टेंट फैक्ट पे चर्चा करेंगे और उसका कॉन्सेप्ट से भी लिंक स्थापित करेंगे। आइए, RRB Act 1976 के द्वारा नरसिम्हन समिति की सिफारिश पर किया गया था। क्या इसकी स्थापना? RRB की जो स्थापना थी वो RRB Act 1976 के द्वारा की गई थी और नरसिम्हन समिति की सिफारिश पर की गई थी। अगर हम पहले RRB बैंक की बात करें कि पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कौन था, तो उसका नाम है Prathma bank. क्या नाम है? Prathma bank, जो आज भी गतिशील है, जो आज भी काम कर रहा है, बंद नहीं हुआ है, आज भी है। लेकिन अगर हम बात करें RRB बैंक की, तो ध्यान देना, ये क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की संरचना, नियमन, समाप्ति, इन संबंधित या इनसे संबंधित दिशा निर्देश भी प्रदान करता है। तो RRB एक्ट जो है दोस्तों, वो आपको जो RRB बैंक होती हैं, ग्रामीण बैंक होती हैं, उनकी संरचना क्या होगी, उनका नियमन कैसे होगा, उनकी समाप्ति कैसे होगी, इन सभी के बारे में दिशा निर्देश भी RRB ही दे सकता है। ये बात मैंने यहाँ क्यों बताई, क्योंकि जब मैंने आरबीआई आपको पढ़ाया था तो हमने वाणिज्यिक बैंकों के सभी दिशा निर्देशों से संबंधित किसी बैंक को लाइसेंस देना, किसी बैंक को समाप्त करना, नए बैंक का गठन करना, ये सारा काम आरबीआई देखती है। लेकिन जब हम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की बात करते हैं तो यहाँ पर संरचना, नियमन, समाप्ति, गठन, इन सब के बारे में RRB ही देखेगा, यानी रीजनल रूरल बैंक्स। आपसे पूछा जा सकता है पेपर में कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का नियमन किसके द्वारा होता है, तो आपका उत्तर होगा, क्या उत्तर होगा बताइए? RRB Act 1976। करते हैं कि इसके द्वारा, RRB के द्वारा वित्तीय समावेशन और साख सृजन क्षमता के साथ-साथ आर्थिक समृद्धि में भी योगदान दिया जाता है। आपको पता है कि जब भी कोई बैंक खोली जाती है तो उसका सबसे प्रमुख उद्देश्य होता है कि लोगों को वित्तीय सुविधाओं से जोड़ा जा सके और उनको वित्तीय समावेशन के तहत सभी लाभ पहुंचाए जा सके। लेकिन कोई भी बैंक केवल और केवल जन कल्याण पर आधारित होकर काम नहीं कर सकती है, वो कुछ ना कुछ अपना लाभ भी कमाएगी। और मैंने शुरू की क्लासों में बताया है आरबीआई के चैप्टर्स में कि साख सृजन क्षमता के द्वारा ही कोई भी बैंक अपने प्रॉफिट को बढ़ाती है। जहां मैंने साख नियंत्रण और साख सृजन इन दोनों ही शब्दों में अंतर क्लियर किया था आपको। ठीक है दोस्तों, आगे हम बात करें क्षेत्र विशेष में वंचित वर्ग को मुख्य धारा में शामिल करना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। अब क्षेत्र विशेष का मतलब फिर समझिए, ग्रामीण क्षेत्र तो है ही, हमारे इस बैंक का नाम ही है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, अर्थात गांव में तो ये करेगा ही करेगा अपने क्रियाविधियों को, लेकिन उस गांव में भी जो वंचित वर्ग होगा उसको मुख्य रूप से आर्थिक सहायता प्रदान करेगा और वित्तीय समावेशन की दिशा में उसे जोड़ने का प्रयास करेगा। फिर चाहे वो गरीब किसान हो या भूमिहीन किसान हो या कुछ ऐसे मजदूर हो, श्रमिक हो जिनके पास अनाज उपजाने के लिए भी ज़मीन नहीं है, वो दूसरे छोटे-छोटे उद्योगों में व्यस्त रहते हैं, उनके माध्यम से अपनी आजीविका चलाते हैं। तो ऐसे क्षेत्र विशेष में जो वंचित वर्ग होते हैं उनको शामिल करना ही इसका मुख्य उद्देश्य होता है। अब जरा हम बात करें RRB की संरचना कि अगर RRB बैंक है तो उसकी क्या पूंजी होगी, उसमें सरकार का क्या योगदान होगा, या उसमें फिर प्राइवेट बैंक का क्या योगदान होगा, या कोई व्यक्ति अगर बैंक खोलना चाह रहा है तो उसका कितना योगदान होगा। आइए हम आगे बात करते हैं।
देखिए, RRB बैंक की जो संरचना है, ध्यान दीजिएगा, RRB बैंक की अगर हम संरचना की बात करें तो इसमें केंद्र सरकार की हिस्सेदारी 50% होगी, राज्य सरकार की हिस्सेदारी 15% होगी, प्रायोजक बैंक की हिस्सेदारी 35% होगी। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि सर इन दोनों का यहाँ क्या काम है? तो आपको पता होना चाहिए कि जो बैंक होती हैं वो कभी भी अपना प्रॉफिट घाटे में नहीं आने देती हैं, यानी उनको हमेशा ही लाभ चाहिए। और उन्हें भी पता है कि गांव में अगर हम बैंक खोलते हैं तो हमें लाभ कम होगा, हानि ज़्यादा होगी, और इसी के चलते वो गांव में अपनी शाखाएं नहीं खोलते हैं बल्कि शहरों में खोलते हैं। जबकि गांव का विकास करना, ग्रामीण लोगों को सुविधाएं प्रदान करना, जन कल्याण करना, ये सरकार की जिम्मेदारी हो जाती है। हमने डीपीएसपी जो पॉलिटिकल साइंस अर्थात कि इंडियन पॉलिटी के भाग चार में दिया हुआ है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, उसमें कल्याणकारी बात की गई है कि किस तरीके से आप लोगों का कल्याण करेंगे। तो ऐसी स्थिति में सरकार की ये जिम्मेदारी बनती है कि बैंकों को गांव में खोलने के लिए प्रोत्साहित किया जाए और कुछ पूंजी बैंकों को खोलने में सरकार के द्वारा भी लगाई जाए। इसीलिए केंद्र सरकार की हिस्सेदारी भी तय की गई है और राज्य सरकार की हिस्सेदारी भी तय की गई है और प्रायोजक बैंक की हिस्सेदारी भी इसमें तय रहेगी। तो आप समझ गए होंगे कि किसी ग्रामीण बैंकों को खोलने के लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार की भूमिका क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि उनका प्रमुख उद्देश्य होता है जन कल्याण करना, न कि लाभ कमाना। और जबकि बैंकों का उद्देश्य क्या होता है? लाभ कमाना। दोनों ही बातें एक दूसरे के विरोधी हैं, विचाराधीन नहीं बल्कि विरोधाभासी हैं। क्योंकि प्रायोजक बैंक चाहेगा कि मुझे लाभ हो और लाभ होने की स्थिति में वो शहर में खोलेगा बैंक, गांव में नहीं खोलेगा, जिससे गांव के लोग इन सुविधाओं से वंचित रह जाएंगे। जबकि सरकार का उद्देश्य है कि शहर के साथ-साथ गांव के लोगों का भी उतना ही विकास किया जाए, जिसके लिए ग्रामीण क्षेत्रों में बैंकों की शाखाएं खोलना जरूरी है। इसीलिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार की भी इसमें भूमिका बढ़ जाती है। आइए हम देखते हैं प्रायोजक बैंक के रूप में। अब आप प्रायोजक बैंक का बार-बार नाम सुन रहे हैं, सिंपल सी बात है, इसको इंग्लिश में तो कहते हैं दोस्तों स्पॉन्सर्ड बैंक। क्या कहते हैं? Sponsored bank. जैसे कई सारी बैंक होती हैं जो बड़े लेवल की बैंक होती है, फिर चाहे वो एचडीएफसी बैंक हो या आईसीआईसीआई बैंक हो या एसबीआई बैंक हो, ये भी बैंक प्रायोजक बैंक की भूमिका में काम कर सकती हैं। इनके द्वारा भी गांव में कुछ शाखाएं खोली जा सकती हैं कोऑपरेटिव बैंक्स के नाम से, ग्रामीण बैंक के नाम से। तो ये प्रायोजक बैंक के रूप में काम करने लगती हैं, यानी स्पॉन्सर्ड करती हैं कि ठीक है, हम गांव में जन कल्याण को बढ़ावा देने के लिए, ग्रामीण क्षेत्रों में सुविधाएं प्रदान करने के लिए हम बैंकों को खोलने के लिए तैयार हैं। तो इन बैंकों की हिस्सेदारी जो 35% है वो तो निश्चित है, साथ ही साथ इनको कुछ कार्य भी दिए गए हैं। वो दायित्व तो क्या है?
RRB के कर्मचारियों को प्रशिक्षण देना, इनकी ट्रेनिंग भी तो की जाती है ना, तो इनकी ट्रेनिंग RRB के द्वारा दी जाएगी। सॉरी, आर RRB के कर्मचारियों की जो ट्रेनिंग होगी वो प्रायोजक बैंक कराएगा। दूसरा, वित्तीय और प्रबंधकीय सहायता भी प्रदान करना। और तीसरा, निश्चित अंश में हिस्सेदारी प्रदान करना। और ये निश्चित अंश कितना है? 35% है। तो ये प्रायोजक बैंक के तीन प्रमुख कार्य हैं कि कर्मचारियों को ट्रेनिंग देना, किस तरीके से काम करना है, किस तरीके से गांव के लोगों को समझाना है, इरिटेट नहीं होना है, क्योंकि आपको पता है गांव में आज भी अशिक्षित लोग ज़्यादा हैं, साक्षरता का दर बहुत कम है। ऐसी स्थिति में बैंक की जो जटिल भाषा है, आहरण करना, निकासी करना, जमा करना, ऋण देना, ये सारी जो शब्दावलियां हैं उनसे वो लोग परिचित नहीं होते हैं और ऐसी स्थिति में उनको समझाना एक बहुत मुश्किल काम हो जाता है। तो ये सारी ट्रेनिंग का पार्ट होता है कि आप किस तरीके से पोलाइटली, विनम्रता के साथ उन लोगों को सिखाएं, समझाएं और वित्तीय समावेशन के लाभ भी बताएं, वित्तीय संस्थाओं से जुड़ने के प्रॉफिट बताएं, उनको मोटिवेट करें कि वो गांव में और भी अधिक से अधिक लोगों को बैंक शाखाओं से जोड़ने के लिए प्रोत्साहित करें। तो ये इसके काम थे। देखिए ये इसकी स्टेक होल्डिंग है या शेयर होल्डिंग है, जो देखिए 50% सेंटर की हो गई, 35% स्पॉन्सर बैंक की हो गई और 15% जो है कि स्टेट गवर्नमेंट की हो गई। स्टेट गवर्नमेंट की कितनी है? 15%, 35% स्पॉन्सर बैंक की और 50% सेंटर बैंक की है, अर्थात सेंट्रल गवर्नमेंट की है। आगे हम देखते हैं, एक संशोधन आया था पिछले साल। हाल ही में RRB Act 1976 में संसद द्वारा एक संशोधन किया गया और उस संशोधन करके कुछ प्रावधानों को जोड़ा गया है। जैसा कि पहला प्रावधान क्या है कि भविष्य में अगर तीनों हिस्सेदारी परिवर्तित करनी है तो पुनः अधिनियम में अर्थात RRB Act 1976 में संशोधन की आवश्यकता नहीं है, बल्कि हम एक अधिसूचना ही जारी कर देंगे तो भी परिवर्तन संभव हो जाएगा कि राज्य सरकार की कितनी हिस्सेदारी होगी, स्पॉन्सर बैंक की कितनी हिस्सेदारी होगी या सेंट्रल गवर्नमेंट की कितनी हिस्सेदारी होगी। परंतु एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि राज्य सरकार की हिस्सेदारी को अगर आप परिवर्तित करना चाहते हैं तो आपको राज्य सरकार की अनुमति लेना अनिवार्य है। अर्थात केंद्र सरकार के ऊपर भी ये नियंत्रण लगाया जा रहा है कि आप अधिसूचना जारी कर सकते हो, आप परिवर्तन कर सकते हो, लेकिन अपना परसेंटेज और स्पॉन्सर बैंक का चेंज कर सकते हो, लेकिन राज्य सरकार का जो 15% का योगदान है उस हिस्सेदारी को परिवर्तित करने के लिए राज्य सरकार से अनुमति अनिवार्य है।
ये हो गया। और दूसरा, RRB जो होती है अर्थात रूरल, जो रीजनल रूरल बैंक्स होती है, इनको ओपन करने के लिए न्यूनतम सीमा जो होती है वो एक करोड़ रुपए होती है और अधिकतम सीमा इनकी सौ करोड़ रुपए होती है। इतना रुपए होने के बाद ही आप किसी बैंक को खोल सकते हैं। चलिए हम अगले बैंक की बात करते हैं, NABARD बैंक। किस बैंक की बात करेंगे हम? नाबार्ड। चलिए हम अगले बैंक की बात करते हैं जिसका नाम है नाबार्ड, जो आपका बहुत फेवरेट बैंक है एक तरीके से देखा जाए तो इसके बारे में बहुत सारी जानकारियाँ आप लोग कलेक्ट करते रहते हैं, अच्छी बात है, जानकारी लेनी चाहिए। नाबार्ड हो गया, आरबीआई हो गया, सेबी हो गया, इनके बारे में रेगुलर लोग पढ़ते हैं। लेकिन जो छोटे-छोटे बैंक्स होते हैं, cooperative banks, RRB banks, payment banks, इनके बारे में रेगुलर स्टडी नहीं होती है। और जब क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं तो सामान्यतः बच्चे क्या कहते हैं कि ये तो आउट ऑफ सिलेबस आ गया, या हमने पढ़ा नहीं था। तो आज हम इन सभी छोटे-छोटे बैंकों पे भी चर्चा करेंगे। अपनी इस बैंकिंग सीरीज में हम किसी भी बैंक को नहीं छोड़ेंगे, सभी बैंकों की स्टडी करेंगे बहुत डिटेल से। तो आप बने रहिएगा वीडियो के साथ लगातार, कहीं स्किप करके मत जाइएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आ पाएगा फिर बीच में। आइए हम नाबार्ड की बात करते हैं। इसमें भी हम फैक्ट के साथ, महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को शामिल करेंगे और उसी के बाद हम इस नाबार्ड के बैंक को भी समाप्त करेंगे आज। देखिए, पहला तो इसकी अगर हम फुल फॉर्म की बात करें, National Bank for Agriculture and Rural Development. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इस एनए का मतलब ही पूरा अकेले नेशनल है, फिर आता है बैंक, एग्रीकल्चर, रूरल डेवलपमेंट। तो National Bank for Agriculture and Rural Development या राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, दो शब्द इसमें कीवर्ड्स हैं, एक तो कृषि है और एक ग्रामीण है। अर्थात कृषि का और ग्रामीण का सीधा संबंध ये स्थापित कर रहा है कि किस कृषि का जो कार्य होता है, खेती किसानी का जो कार्य होता है, वो सदैव गांव में ही सामान्यतः देखने को मिलता है। और राष्ट्र के लेवल पर, पूरे देश के स्तर पे जहाँ जहाँ भी गांव में खेती होगी, उन सब का विकास करने का जिम्मेदारी नाबार्ड जैसी संस्था को दिया गया है। तो ये तो इसकी डेफिनेशन से ही हमने इसके अर्थ को निकाल लिया। तो आप लिख सकते हैं आराम से, समझ भी सकते हैं कि कृषि और ग्रामीण विकास बैंक जो है वो पूरे देश के स्तर पे सर्वोच्च संस्था हो जाएगी। हम इसकी स्थापना की बात करेंगे तो शिवरामन समिति, शिवरामन समिति की सिफारिश पर 12 जुलाई 1982 को इसकी स्थापना की गई थी। और मैं यहाँ से एक क्वेश्चन भी आपको देता हूँ जो इसी से संबंधित है, सेबी की स्थापना का आप जवाब दीजिएगा और किस समिति के आधार पर हुई थी उसका भी आप जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।
मैंने पढ़ा रखा है सेबी वाले चैप्टर में, हमने जब बैंक पढ़ी थी अर्थात वित्तीय बाजार के जब घटक पढ़े थे हमने, तो वहाँ पे हमने RBI, IRDA, PFRDA, FMC, SEBI, इन सब पे अध्ययन किया था एक संक्षिप्त रूप में, क्योंकि अभी हमें सेबी पर आगे भी अध्ययन करना है विस्तार से, तो वहाँ पे हमने इसका जिक्र किया था। तो मुझे उम्मीद होगी कि आपको याद होगा और आप लोग जवाब दे पाएंगे वहाँ से। चलिए हम बात करते हैं आगे नाबार्ड की उपयोगिता के बारे में। तो आप देखेंगे कृषि, लघु उद्योग, कुटीर, ग्रामीण उद्योग, हस्तशिल्प, अन्य ग्रामीण शिल्पों के उन्नयन और विकास के लिए ऋण प्रवाह को सुविधाजनक बनाने के अधिदेश के साथ नाबार्ड को जो है कि एक शीर्ष विकासात्मक बैंक के रूप में स्थापित किया गया है। मतलब हमने अभी पढ़ा कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक है, तो कृषि शब्द तो आ गया, लेकिन ग्रामीण विकास में केवल कृषि नहीं आती है। वहाँ छोटे-छोटे जो हथकरघा उद्योग होते हैं, जो बुनकर उद्योग होते हैं, जो लघु उद्योग होते हैं, क्योंकि जहाँ पर खेती के लिए उपयुक्त ज़मीन नहीं है, फिर चाहे वो राजस्थान का एरिया हो या फिर हमारे पूर्वांचल के, जिसको हम नॉर्थ ईस्ट कहते हैं, जिसमें असम, आपका अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, या फिर उत्तरी क्षेत्र जहाँ जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, इन क्षेत्रों में जब कृषि नहीं हो पाती है, उत्तराखंड भी उसमें शामिल है, तो ऐसी जगहों पर लघु और हथकरघा उद्योगों को बढ़ावा दिया जाता है। और इन उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए नाबार्ड, जो कि एक शीर्ष संस्था के रूप में काम करती है, वो इनको वित्त का प्रमुख प्रवाह करती है, ऋण प्रदान करती है। लेकिन नाबार्ड की संस्था डायरेक्ट या प्रत्यक्ष रूप से जो है कि इन सभी जो उद्यमकर्ता होते हैं या छोटे-छोटे जो किसान होते हैं, इनको डायरेक्ट रूप से ऋण नहीं देती है। ये कुछ संस्थाओं का प्रयोग करती है और उन संस्थाओं के माध्यम से इन छोटे-छोटे गरीब किसानों तक ऋण का प्रवाह करती है। तब आप समझ गए होंगे कि नाबार्ड से हम डायरेक्ट लोन नहीं ले सकते हैं। हमें ऋण प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें कुछ संस्थाओं से संबंधित होना पड़ेगा और उन संस्थाओं के बारे में भी हम यहाँ जानेंगे कि किन संस्थाओं को नाबार्ड अपना पैसा देता है और यह कहता है कि आप क्षेत्र विशेष में अर्थात ग्रामीण क्षेत्रों में लघु कुटीर उद्योगों को, हथकरघा को, बुनकर उद्योग को, हस्तशिल्प को ऋण प्रदान करिए, जिससे यह भी आर्थिक समृद्धि में अपना योगदान दे सकें। चलिए आगे हम देखते हैं। देखिए ये इसका प्रमुख उद्देश्य भी है कि कृषि एवं ग्रामीण क्षेत्र का विकास करना। अब आप ये समझ गए होंगे। अगला हम देखते हैं, इसे अर्थात नाबार्ड को कृषि ऋण से जुड़े क्षेत्रों में योजना और परिचालन के नीतिगत मामलों में और भारत के ग्रामीण अंचल की अन्य आर्थिक गतिविधियों के लिए मान्यता प्रदान की गई है। यहाँ अन्य आर्थिक गतिविधियों में हमारा लघु उद्योग, कुटीर उद्योग, यही सारी चीज़ें शामिल होंगी।
ठीक है दोस्तों, आगे हम देखते हैं इसके मुख्यालय की बात कर लेते हैं। तो नाबार्ड का मुख्यालय मुंबई अर्थात महाराष्ट्र में है और इसी के साथ इसके 28 क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं और एक उप कार्यालय है जो सभी राज्यों अर्थात केंद्र शासित प्रदेश राज्यों की राजधानी में स्थित होते हैं और इन्हीं के माध्यम से देश भर में कार्य किया जाता है। मतलब कि नाबार्ड का जो मुख्यालय है वो मुंबई में है, लेकिन नाबार्ड क्या करता है कि अपने उप मुख्यालय जो क्षेत्रीय कार्यालय हैं उनको प्रत्येक राज्य की राजधानी में स्थापित करता है और वहाँ पे पैसे का ट्रांसफ़र करता है और फिर उनके माध्यम से जो राजधानी में जो क्षेत्रीय कार्यालय हैं इनके माध्यम से उस क्षेत्र विशेष या उस राज्य में ग्रामीण और कृषि विकास के लिए ऋण प्रदान किया जाता है। तो आपने देखा नाबार्ड सीधे पैसा नहीं दे रही है, पहले अपने क्षेत्रीय कार्यालय को पैसा देती है और फिर उसमें भी वो राज्य सरकारों को, कुछ कल्याणकारी योजनाओं को, कुछ छोटे-छोटे संस्थाओं को जो रजिस्टर्ड होते हैं उनको पैसा प्रदान करती है और फिर वो सारी संस्थाएं क्या करती हैं, गांव में, ग्रामीण क्षेत्रों में, कृषि उद्योगों में पैसा देते हैं, ऋण देते हैं, जिससे इनका भी आर्थिक विकास हो जाता है। आइए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो जाएगी आपको। इस संदर्भ में केंद्र सरकार की शीर्ष संस्था ये मानी जाती है जो कि वित्तीय संस्था है और नाबार्ड निम्नलिखित संस्थाओं को वित्तीय सुविधाएं प्रदान करती है और यही वो संस्था हैं, एक राज्य sahkari bank, एक क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक और एक सरकार की कल्याणकारी योजनाएं। इन तीनों को ही नाबार्ड के द्वारा वित्त की सुविधा प्रदान की जाती है और ये तीनों ही मिलकर गांव के ग्रामीण क्षेत्र और साथ ही साथ कृषि जैसे उद्योगों और कृषि जैसे क्षेत्रों में ऋण देते हैं, जिससे उनका विकास संभव हो सके। अभी आपने पढ़ा कि RRB का भी उद्देश्य क्या था, गांव का विकास करना। लेकिन RRB के पास पैसा कहाँ से आएगा? तो उसके पास पैसा कौन देगा दोस्तों? नाबार्ड देगा, क्योंकि नाबार्ड सर्वोच्च संस्था है गांव के विकास के लिए, कृषि के विकास के लिए, छोटे उद्योगों के विकास के लिए, हथकरघा उद्योगों के लिए, हस्तशिल्प उद्योगों के लिए। तो नाबार्ड ने डायरेक्ट गांव में पैसा नहीं बांटा, सीधे तौर पे नहीं, बल्कि RRB को उसने एक माध्यम बना लिया कि भाई आप गांव में काम करते हो, गांव के लोगों से आपका मिलना जुलना है, आप गांव के लोगों की प्रवृत्ति को बहुत अच्छे से जानते हो, तो हम आपको कुछ पैसा देते हैं और इस पैसे को आप गांव में प्रयोग कीजिए और गांव के जो छोटे उद्योग हैं, किसान उद्योग हैं या किसान भाई हैं, उनकी मदद कीजिए। उसी तरीके से राज्य sahkari bank भी होती हैं, cooperative बैंक्स आपने बहुत सारे सुने होंगे, Uttar Pradesh cooperative banks, Uttar Pradesh ग्रामीण cooperative बैंक्स या Maharashtra banks, Maharashtra cooperative banks. इस तरीके के जो बैंक होते हैं वो भी उस राज्य की कृषि और ग्रामीण अंचलों में विकास में योगदान देते हैं।
और इसी के साथ जो सरकार की कल्याणकारी योजनाएं आती हैं, अगर वो ग्रामीण क्षेत्र से जुड़ी हुई हैं, अर्थात ग्रामीण परिदृश्य या ग्रामीण अंचल के विकास से संबंधित हैं, कृषि से संबंधित हैं, लघु और छोटे उद्योगों से संबंधित हैं, तो उनमें भी नाबार्ड के द्वारा कुछ पैसा दिया जाता है, जिसके माध्यम से गांव का विकास संभव हो सकता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि नाबार्ड सीधे तौर पे पैसा नहीं देता है, बल्कि कुछ संस्थाओं को एक प्रयोग करता है, संस्थाओं का प्रयोग करता है, उन संस्थाओं के माध्यम से ऋण प्रदान करता है। आइए हम आगे देखते हैं। हम नाबार्ड की भूमिका के बारे में बात करेंगे कि क्या जिम्मेदारी है नाबार्ड की। ग्रामीण समृद्धि के फैसिलिटेटर यानी कि सुविधा प्रदान करने वाला, सुविधा प्रदान करने वाले के रूप में अपनी भूमिका का निर्वाह करने के लिए नाबार्ड को निम्नलिखित जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। कौन-कौन सी हैं? पहला हम देखते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में ऋणदाताओं, ये यहाँ पे ऋण होगा दोस्तों, ऋणदाता संस्थाओं को पुनर्वित्त उपलब्ध कराना। जो ग्रामीण क्षेत्र में जो ऋणदाताएं होती हैं, ऋण प्रदान करने वाली संस्थाएं जो होती हैं, चाहे फिर वो RRB हो या आपका राज्य sahkari bank हो या कोई भी ऐसी संस्थाएं होती हैं, उनको पुनर्वित्त उपलब्ध कराती है नाबार्ड संस्था। तो एक तो ये हो गया। दूसरा, संस्थागत विकास करना और उसे बढ़ावा देना। यहाँ संस्थागत विकास का मतलब है कि ग्रामीण क्षेत्रों में भी इस तरीके की संस्थाओं को खोलना, बैंकों को खोलना, जिससे उनका अधिक से अधिक विकास किया जा सके गांवों का। क्लाइंट बैंकों का मूल्यांकन, निगरानी और निरीक्षण करना। क्लाइंट का मतलब क्या होता है? अर्थात क्लाइंट बैंक का मतलब यहाँ पे हो जाएगा कि जो संस्थाएं या जो बैंक नाबार्ड से पैसा लेती हैं ग्रामीण क्षेत्र का विकास करने के नाम पे, तो नाबार्ड उन संस्थाओं या उन बैंकों का नियमन भी करता है। यह देखता है कि हमसे जो पैसा लिया गया है ग्रामीण विकास के लिए, क्या वास्तविक रूप से उसका ग्रामीण विकास में योगदान हुआ या नहीं, और उसी आधार पे वो उनकी रेटिंग भी तय करता है। वहीं अगर हम बात करें अगले स्तर की, जो संस्थाएं, सभी संस्थाएं जो मूलतः जमीनी स्तर पर विकास में लगे काम से जुड़ी हैं, उनकी ग्रामीण वित्त पोषण की गतिविधियों के साथ समन्वय रखता है। मतलब जो जमीनी स्तर पे जो संस्थाएं काम कर रही हैं कि गांव में कैसे विकास करना है, और उन संस्थाओं में क्या आती है, एक भारत सरकार आती है, एक राज्य सरकार आती है, वहीं आरबीआई आती है, और इन तीनों में एक समन्वय बनाने का प्रयास रखती है, संस्थाओं के साथ तालमेल बनाए रखते हैं।
मतलब कहने का अर्थात क्या होगा कि अगर भारत सरकार के द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए कोई सरकारी योजना लाई गई है जिसके माध्यम से अधिक पैसे का प्रवाह होगा, लिक्विडिटी अधिक खर्च होगी, और वहीं आरबीआई ये कहता है कि नहीं, मुझे महंगाई रोकनी है तो मैं लिक्विडिटी को कम करने का प्रयास करूंगा, तो ऐसी स्थिति में नाबार्ड एक समन्वयकारी संस्था के रूप में काम करेगी, संस्था के रूप में काम करेगी जो एक तालमेल बैठाने का प्रयास करेगी सरकार और आरबीआई के बीच में कि ग्रामीण का विकास होना जरूरी है लेकिन महंगाई को रोकना भी जरूरी है। तो इन दोनों में एक समन्वय के रूप में काम करती है। वहीं अगर हम आखिरी पॉइंट की बात करें तो यह अपनी पुनर्वित्त योजनाओं की निगरानी एवं मूल्यांकन का उत्तरदायित्व ग्रहण करता है। अपनी पुनर्वित्त परियोजनाओं का मतलब क्या होता है? अगर यहाँ मैं समझाने का प्रयास करूँ कि कुछ परियोजनाएं या कुछ योजनाएं सरकार के द्वारा चलाई जाती हैं और कुछ योजनाएं खुद नाबार्ड भी चलाता है, जिसमें अपने द्वारा ये खुद पैसे जो है कि देता है, तो उनका भी मूल्यांकन करता है कि वो कहाँ तक सफल हो पा रही है या नहीं, कहीं उसमें भी सारा पैसा भ्रष्टाचार में तो नहीं चला जा रहा है, तो उस पर भी पूरी डिटेल से ये निगरानी करता है। तो ये तो था दोस्तों आज का लेक्चर, जिसमें हमने payment bank sorry NABARD bank और Regional Rural Bank यानी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की विस्तार से जानकारी की है। मैं उम्मीद करूंगा और आशा करता हूं कि आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा जिससे आपको लगातार वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और हम नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं आपसे पेमेंट बैंक के साथ, और उसी क्लास में हम sahkari bank को भी कंप्लीट करेंगे। ध्यान दीजिएगा, अभी हमने बैंक का वाणिज्यिक बैंक और जो sahkari bank का डिवीज़न था उसमें अभी कोई स्टडी नहीं की है, बस कुछ बैंक जो होते हैं उनकी हम बात कर रहे हैं, जैसे नाबार्ड हो गया, RRB हो गया, पेमेंट बैंक हो गया। इनका अध्ययन करने के बाद हम sahkari bank का अध्ययन करेंगे, फिर उसके बाद हम लास्ट में वाणिज्यिक बैंक का अध्ययन करेंगे, और इस अध्ययन को समाप्त करने के बाद हम अपने अगले लेक्चर पे बढ़ेंगे, यानी अपने अगले टॉपिक पे। ठीक है दोस्तों, चलिए तो ठीक है, अब इसी के साथ विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।